हाँ, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो फॉर्म भरने के बाद वो लोग परेशान होते हैं कि एग्ज़ाम कब होगा। और ज़ाहिर सी बात है, एक कॉमन क्वेश्चन है कि हर वो स्टूडेंट के दिल में ज़रूर ये होता है कि मैंने फॉर्म भर दिया और एग्ज़ाम कब होगा, नहीं होगा। सो मैं कोशिश करूँगा आप लोग को अपने अकॉर्डिंग इस वीडियो में समझाने का कि कोई भी फॉर्म है, चाहे आप कोई भी गवर्नमेंट जॉब का फॉर्म भर दिए, एग्ज़ाम कितना दिन के अंदर होना चाहिए, ये मैं आप लोग को एक्चुअल बताऊंगा कि एग्ज़ाम कितना दिन के अंदर अंदर करवा लेना चाहिए, ठीक है। और लेट क्या होता है, क्यों होता है, सो कोशिश करूँगा आप लोग को समझाने का। बाकी बात मैं बता दूं कि अगर आप लोग का कोई और भी टॉपिक है जिससे प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है तो आप लोग मुझे टेलीग्राम पे भी बता सकते हैं या कमेंट करके भी बता सकते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा अपने अकॉर्डिंग समझा देने का, ठीक है। और इसका टेलीग्राम चैनल अलग है, ठीक है, जिस पे यही सब क्वेश्चन वगैरह होता है, तो आप लोग वहाँ पे जाके जुड़ जाएंगे। सो मैं आप लोग को बता दूं कि जिससे अगर कोई भी फॉर्म भरे, सपोज चाहे बिहार हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो या कोई सा भी हो, ठीक है, तो बहुत ऐसे फॉर्म भरने के बाद क्या होता है कि वहाँ पे Exam Date मेंशन नहीं किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे समझ जाएंगे कि देखिए एक्चुअली होता है क्या, forty, forty nine day approx, देखिए इतना तो होना ही चाहिए, फोर्टी नाइन डे। कोई भी अगर आप फॉर्म भरें तो फोर्टी नाइन डे अप्रॉक्स होना ही चाहिए, उसके बाद एग्ज़ाम हो सकता है, इससे पहले एग्ज़ाम नहीं हो सकता है अगर Exam Date मेंशन नहीं किया है। सपोज दैट आज, आज आपने कोई फॉर्म भरा, फॉर्म का लास्ट डे के बाद फोर्टी नाइन डे का आपका टाइम देता है, ठीक है ना। आगे जितना भी जा सके, आगे जितना भी जा सके, ठीक है, आगे उसके जितना जल्दी तैयारी हो जाएगा, मतलब फॉर्म वगैरह कंडक्ट कराने का हर चीज़ सेंटर वगैरह तय हो गया, तो कोशिश करेगा और फोर्टी नाइन डे के आफ्टर मतलब पचासवां दिन एग्जाम ले लेगा, ठीक है। या अगर नहीं होगा, अगर वो चीज़ का उसका तैयारी नहीं होगा, सेंटर वगैरह या क्वेश्चन वगैरह का तैयारी नहीं होगा, तो लेट हो सकता है गाइस। अब लेट बहुत ऐसा कारण से लेट हो जाता है। पहले लेट के कारण होता है क्या, जो उनका जो एक मैनेजमेंट का जो प्रोसेस होता है वो एक सही से ना होने के कारण से, जिस कारण से लेट हो जाता है। अब यहाँ पे आप लोग आ, बोल सकते हैं कि सर काफ़ी फॉर्म हम आज फॉर्म भरते हैं, छः महीना बाद या एक साल एग्जाम होता है, यस सही बात है, बहुत इससे, बट अब उस चीज़ को ख़त्म किया जा रहा है और धीरे धीरे कोशिश कर रहा है कि फॉर्म चाहे आप निकला और थ्री मंथ के अंदर अंदर एग्ज़ाम ले लेता है, जितना जल्दी वो लोग सेंटर वगैरह कर लेता है। बहुत ऐसा फॉर्म भी होता है जो गवर्नमेंट क्या होता है, इलेक्शन होता है तो उस टाइम वैकेंसी निकाल देता है आप लोग को दिखाने के लिए कि मैंने इतना फॉर्म निकाला, इतना वैकेंसी निकाला, ताकि बच्चा हैप्पी होके उस गवर्नमेंट को वोट दे सके। एक ये भी होता है, बट मैं उस चीज़ को नहीं मानता हूँ गाइस। वैकेंसी हमेशा आता रहता है, तो आपको इस चीज़ पे ध्यान नहीं रखना है। हर स्टूडेंट के फोकस, फोकस में ये बोलता हूँ कि आप लोग लीडरशिप पे ध्यान नहीं रखेंगे। अगर आप लोग गवर्नमेंट जॉब का तैयारी करते हैं तो ओनली फॉर अपना स्टडी से ही फोकस रखेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर आप लीडरशिप में जाएंगे तो फिर आप पढ़ नहीं पाएंगे, क्योंकि आपका माइंड वहीं होगा, तो आप डिस्टर्ब होंगे, जिसके कारण से आपको पढ़ाई में प्रॉब्लम क्रिएट होगा।
तो इस चीज़ को आप लोग नहीं मानेंगे और पढ़ाई पे फोकस करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि 49 डे के बाद अगर जितना जल्दी उसका हो जाता है तो हो जाता है, या किसी प्रकार के प्रॉब्लम क्रिएट होना, जैसे अभी देखो कोरोना वायरस का पेंडेमिक आया था जिसके कारण से फॉर्म को लेट कर दिया, जाहिर सी बात है, कॉमन सी बात है, वहाँ तो लेट हो गई क्योंकि सब कुछ रुक गया है, जहाँ आदमी है वहाँ रोक दिया गया, तो जिसके कारण से लेट होना, तो यही कोई इंटरनल प्रॉब्लम होने के कारण से एग्ज़ाम लेट हो जाता है, ठीक है। और बाकी ऐसा जो है आपको बोला जाता है कि 49 डे के अंदर अंदर एग्ज़ाम ले लिया जाए, ठीक है। तो कुछ यही था। तो आप लोग कोई भी फॉर्म भरने के बाद आप लोग समझ जाइए कि 49 डे के बाद एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, ठीक है। इस हिसाब से आप लोग तैयारी कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद फॉर्म एग्ज़ाम जब भी ले, जब भी उसका तैयारी हो जाए, पूरा तरीके से मैनेजमेंट प्रोसेस हो जाए, तब ले सकता है। वो चाहे छः महीना में करे, चाहे एक साल में उसका पूरा तैयारी हो जाए, चाहे इंटरनल इंटरनल प्रॉब्लम पूरा पूरा तरीका से सॉल्व हो जाता है, फिर वो एग्ज़ाम तरीका से कंडक्ट करवाता है, ठीक है। तो कुछ यही था, ठीक है। तो आप लोग परेशान नहीं होंगे, कोई कोई भी फॉर्म या कोई भी एग्ज़ाम गवर्नमेंट देते हैं तो आप लोग समझ जाइए कि इतना दिन मिनिमम टाइम तो होगा ही होगा। Bye bye, have a nice day. मुझे आशा है कि मैं आप लोग को इस वीडियो में समझा पाया हूँ अच्छा तरीका से। Thank you.